स्वागती दोस्तों एक बर फिर से आप सब का मेरे चैनल मिथी कुपर दोस्तों आज मैं आप लोगों को एक ऐसी जगा के बारें बताऊंगी जिसको जिन्नों का टीला कहा जाता है दोस्तों फिरोश्या कोटला नाम से ही बहुत बड़ा और विशाल लगता है भूत प्रेज से हट कर इस जगा पर अच्छे अच्छे जिन्नों की कहानिया प्रसिद्ध है जो कि लोगों को जिन के बारे में सोचने पर मजबूर कर दे तो दोस्तों चलिए जानते हैं क्या है फिरोश्या कोटला में जिन्नों का अड़्डा फिरोश्या कोटला दिल्ली के फिरोश्या कोटला में एक तरफ स्टेडियम है जहाँ पर बड़े-बड़े दिगज़ खिलाडियों ने अपना नाम रोशन किया और वही दूसरी तरफ एक रहसे में खंडर सा किला है जहाँ पर रहसे में जिन रहते हैं आईए पहले जानते हैं कि कैसे बना फिरोश्या कोटला सुल्तान फिरोश्या तुगलग ने अपने चाचा मुमत बिन तुगलग से राजगत्दी छीनने के बाद 1354 में फिरोश्या कोटला किले का निर्मान कराया था उसी साल उसने एक शहर भी बनवाया था जिसका नाम था फिरोश्या किला इसले भी बनवाया था जो कि तुगलग बाद किले में पानी की समस्या थी ऐसा भी कहा जाता है कि यहाँ पर एक बाबा रहते थे जिनोंने अपने शागीदों को जिन की शक्तियों के बारे में बताया था जो कि वह मैसूस कर रहे थे उन्होंने ये भी बताया कि जो भी यहाँ पर अपनी मुरादे लेकर आएगा उसकी सारी मुरादे जिन जरूर पूरी करेंगे ये जिन करीबन 400 साल पुराने हैं यानि कि ये जिन यहाँ पर 400 सालों से रह रही है फिरोश्रा कोटला में सबसे जादा चर्चित जिन है लाट वाले बाबा ये सब जिनों के मुख्या हैं वे 13.1 मीटर से बने पत्तर के मिनार ये जरीगिर में रहते हैं इस मिनार की चारो तरफ रेलिंग लगी है लोग इस मिनार को जूने की कोशिश इस प्रयास में करते हैं कि शायद उनकी मुरादे पूरी हो जाएंगी फिरोश्रा कोटला एक किला है जहां पर लोग घूमने आते हैं लेकिन यहां पर बहुत सारे लोग ऐसे आते हैं जो कि अपनी इच्छाओं को पूरी करना चाहते हैं और इसी कारण वे लोग इस फिरोश्रा कोटला में आते हैं और अपनी सारी इच्छाएं लिखकर एक लेटर पर वहीं पर छोड़ देते हैं यहां का नजारा देखकर आप लोग चौक जाएंगे लेकिन जिन में विश्वास रखने वाले लोग यहां पर जरूर आते हैं और अपनी इच्छाओं को यहां पर एक लेटर के जरिये जरूर छोड़ कर जाते हैं लेकिन दोस्तों यहां पर मैं आप लोगों को एक बात और बताऊंगी एक तरफ जहां पर लोग ऐसी बातों को बढ़ावा देते हैं वहीं पर दूसरी तरफ ऐसे लोग भी हैं जो कि इस बात को सिर्फ अंधविश्वास मानते हैं यहां पर काम करने वाले करमचारी, मैनेजमेंट और सफाई करमचारी को बहुत मैनत करने पड़ती है जब यहां पर साफ सफाई की जाती है, क्योंकि यहां पर लोग बहुत ज़्यादा गंदगी फैला कर जाते हैं अंधविश्वास में यहां पर काफी अगरबती वेस्ट की जाती है और साथी साथ खूब सारा पेपर भी वेस्ट होता है जो कि मोन्यूमेंट को खराब कर रहा है और यह भी माना जाता है कि यहां पर सिर्फ अंधविश्वास है भूत उतारने का और जिन के होने का और इन सब चीजों पर यहां पर बिजनेस किया जाता है यहां पास में रहने वाले लोग इसे सिर्फ एक किला मानते हैं अब इस बात में कितनी सच्चा ही है वो तो यहां पर आने वाले लोगों और उनकी पूरी होने वाली मुरादों पर डिपेंड करता है दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि यहाँ पर सच में चिन है जो इच्छा है पूरी करते हैं या फिर पूरी तरीके से अंधिश्वास है हमें कमेंट पर जरूर बताएं और अगर व्यूडियो पसंद आई है तो इसे अधिक से अधिक लाइक और शेयर भी करें साथ ही साथ दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नहीं है तो ऐसे ही फैक्ट्स और स्टोरी जानने के लिए मेरे पेज को सबस्टाइब भी कर दे तो मिलते हैं अब अगले स्टोरी में